हेलो गाइस विल्कम बैक टो मैं चैनल तो गईस उम्मीद करते हूं कि आप लोग बहुत शी मस्त में होंगे तो गईस आज हम फिर से और एक न्यू धमा कदर के में पैरेशन लेके आचुके हैं आप लोग लिए जो है आईफोन 10S और गूगल पिक्सल 3 के बीच एक रियल धम प्रमांड है इस दोनी फोन का और एभी अप लोगों को पता होगा कि आईफोन का जो कैम्रा कौलिटी होता है और गूगल पिक्सल का भी जो कैमरा होता है वह एक्ट्व में ओवी लाजवाब होता है तो तो चुआंगे आज हम देखेंगे कि आईफोन 10S का कैमरा क्याइट क्लिक का है कि डिवाइस का केमरे केमपैरेजन देखना चाहिए तो इस दो नहीं डिवाइस का रियर एंड फ्राउंड केमरे से मैंने हर लाइटिंग कंडिसेंस में फोटो एंड वीडियो सूट किये हैं तो आज हम आप लोगो को स्टेप बाइस टेप दिखाने वाले हैं कि क्यों सा डिवाइस कैमरे के मामले में निकल के आता है आइफोन 10S या गूगल पिक्सल 3 तो आप अगर आपका मन का डाउट किलियर करना चाहते हैं तो गईस प्लीज इस वीडियो को स्किप किये बिना देखते रहिएगा क्यूंकि आपका डाउट जो है वो डेफिनेटली क होने वाला है इस वीडियो को देखके और इस आप अगर आज का दिन में इसमें से कोई भी डिवाइस को पर्चेस करने के लिए जाते हैं तो आइफोन 10S का प्राइस पड़ेगा मैक्सिमें 25,000 और वह अगर हम बात करें गूगल पिक्सल 3 के बारे में तो इसका प्राइस ज है गैरा इस यह उनका देखने को मिल जाता है जो है दोने यह तोनेही दोनेही मतों के स्वेटगे के फिक्सल कर शोंग के और चोंचान लाताई प्राहथ इस वे 10 Megapixel और वही अगर हम बात करें Google Pixel 3 के बारे में तो आप गाइस देख सकते हैं कि एक सिंगल कैमरा का सेटप देखनों को मिल जाता है जो है 12.2 Megapixel और यह भी सेंसर आता है तो चलिए गईस हम तेरे किस बात की कर रहे हैं तो चलिए इस वीडियो को कुई क्लिए स्टार्ट करते हैं कि आप गाइस अभी हम वीडियो सूट कर रहे हैं इस ही आइफ़न 10S और गूगल पिक्सल 3 का यह एर केमरे से सो वीडियो सूट हो रहा है आइफ़न 10S और गूगल पिक्सल 3 के बारे में तो इस डिबाइस का रियर केमरे से आप वीडियो सूट कर सकते हैं दोर के 30 aps, 1080p 60 aps, 1080p 30 aps लेकिन गाइस इस दोना ही डिबाइस का रियर केमरे से जो है अप्टिक इमेज स्टेविलाइसन का ओप्सेन देखनों को मिल जाता है तो चलिए हम अब लोगो थोड़ा सा दोर कर दिखाते हैं तो अभी हम दोर रहे हैं तो इस्टिवलेटी का अंदया लगा सकते हैं तो चलिए हम अब लोगो थोड़ा सा डाइनमिक रेंज केप्चर करकर दिखाते हैं तो अभी जो है वो सनलाइट पड़ रहा है तो दोना ही फोन अच्छी तरीके से डाइनमिक रेंज तो केप्चर कर लेता है लेकिन गुगल पिक्सल 3 जो है वो थोड़ा सा डार्क दिखा रहा है तो चलिए हम इस दोना ही डिवाइस का वाटर फोकस चेक कर लेते हैं कि अच्छी तरीके से कप्चर कर पाता है कि नहीं क्रिए हूँ एके तरीके से कर लेते हैं तो चलिए हम थोड़ा सा जुों क्लिंग टेस्ट कर लेते हैं तो अभी जो है वह और एक्स पे जुमिंग है तो टूइञ च्छी पर लगा देते है सब अलब ही उधर ते आप ऑब commissioner कर रहा है तो चलिए वह हुँ थोड़ाइब रभी जो है वह आइफोन टेना समय कर रहें तो आइफ़न टेने इस में आप सीक्स तक पिर सकते हैं और आह livro पिक्सेटी में जो है अपको ऐसे आइस तक dynamics कोुझेर लगा सकते हैं उन्सक्ण इन आप तरफ में को यह यशाय है जूमिंग के मामले में अक्चुलिए कि अधर। कि झाल झाल कि झाल कि अजय है अभी हम वीडियो फूर के रहे हैं इसी दोनों फोन का front camera से video suit हो रहा है 1080p 30 fps पे तो iPhone XS का front camera से आप video suit कर सकते हैं 1080p 30 fps और 1080p 60 fps पे और वहीं अगर हम बात करें Google Pixel 3 के बारे में तो आप इस device का front camera से सिर्फ 1080p 30 fps पे video suit कर सकते हैं लेकिन इस दोनों ही device का front side में जो है stability का option देखने को मिल जाता है तो चलिए हम अप लोगो को थोड़ा सा दोड़ के दिखाते हैं तो अभी हम दोड़ रहे हैं और अभी जो है बहुत ही जादा sunlight पढ़ रहा है मेरा face को उपर तो फिर भी हम अप लोगो को थोड़ा सा घूम के दिखाते हैं और डाइनमिक रेंच जो है वो कप्चर करके दिखाते हैं तो अभी जो है मेरा बैक्ग्राउंड में sunlight पढ़ आइस अप लोग देख सकते हैं तो थोड़ा सा भूम के दिखाते हैं और अभी जो है वो पसीना निकल के आ चुगा है मेरा face को उपर एक्च्यों में गई तो फिर भी आप लोग अंदजा लगा सकते हैं कि कौन सा डिवाइस का केमरे क्वालिटी फ्राउंट साइड का अच्छा है तो इसका कभी कंडिसियन सब लोग देख सकते हैं झाल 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 का डाउट किलियर हो गया होगा तो इसके लिए प्लीज हमारा चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे साथ जुड़े रही है क्योंकि इस तरह इंट्रेस्टिंग इंट्रेस्टिंग वीडियो लेके आते रहते हैं आप लोगों के लिए तो चलिए गई सब्सक्राइब के साथ तब तक लिए बाबाई जैहिंद लेकिन गईस अपना ख्याल जरूर रखेगा झाल झाल